सो, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे poem money by William Henry Davies. तो पोएम को हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस को कुछ हद तक कंप्लीट कर लिया है और भी सिलेबस को मैं आगे कंप्लीट करूंगा। तो दोस्तों अगर आपको सभी चैप्टर्स के अपडेट्स चाहिए तो मेरे चैनल को Subscribe कर ले। तो चलिए अब पोएम को स्टार्ट करते हैं और लाइन बाय लाइन एनालाइज करते हैं। When I had money I knew no joy till I went poor. तो पोएट यहाँ पर कहते हैं कि जब उनके पास पैसे था, यानी कि जब वो अमीर थे, तब उनका सोचना था कि जब वो गरीब हो जाएंगे तब वो इंजॉय नहीं कर पाएंगे। क्योंकि दोस्तों जब जब इंसान के पास पैसे होता है तब वो इंजॉय कर पाता है, लेकिन जब उसके पास पैसे नहीं होता तब वो इंजॉय नहीं कर पाता। For many a false man as a friend came knocking all day at my door. तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि जब उनके पास पैसा था, यानी कि जब वो अमीर थे, तब उनके पास बहुत सारे दोस्त आते थे उनके गेट पर। क्यों आते थे दोस्तों? क्योंकि उन्हें पोएट से प्यार नहीं था, यानी कि वो पोएट से फ्रेंडशिप इसलिए करके थे क्योंकि पोएट के पास पैसा था, पोएट बहुत अमीर थे। Then felt I like a child that holds a trumpet that he must not blow. तो पहले के समय में, मतलब कि जब पोएट रिच थे, तो उन्हें ऐसा लगता था कि वो एक ऐसे बच्चे हैं जिनके पास ट्रम्पेट तो है लेकिन वो उस ट्रम्पेट को नहीं बजा पा रहे हैं। अब क्यों नहीं बजा पा रहे हैं? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि उनके पास फ्रीडम, यानी कि उनके पास आज़ादी नहीं है। उनके पास पैसे तो है लेकिन उनके पास आज़ादी नहीं है। लेकिन बाकी जो बच्चे हैं जिनके पास पैसे नहीं हैं उनके पास आज़ादी है। Because a man is dead I dare not speak to let his false world know. यहाँ पर वर्ड डेड इसलिए यूज़ हुआ है क्योंकि पोएट का मानना है कि उनके पास फ्रीडम नहीं है, और पोएट ये भी मानते हैं कि ये जो दुनिया है ये झूठी है, क्योंकि दुनिया में जो लोग हैं वो सभी सिर्फ पैसों के पीछे भागते हैं, वो दूसरे से अपना रिलेशन सिर्फ पैसों के लिए रखते हैं। Much have I thought of life and seen. तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि उन्होंने लाइफ के बारे में बहुत ही सोचा और उसके बाद उन्होंने रियलाइज़ किया how poor men's heart are ever light. तो लाइफ के बारे में ज़्यादा सोचने के बाद पोएट रियलाइज़ करते हैं कि जो इंसान गरीब होता है उसका जो दिल होता है वो बहुत ही हल्का होता है, यानी कि उसका दिल स्ट्रेस फ्री होता है। And how their wives do hum like bees about their work from morn till night. यहाँ पर कहा गया है कि जो लोग गरीब होते हैं उनकी जो वाइफ होती है वो हमेशा उनसे डिससेटिस्फाई रहती है, यानी कि वो कभी भी अपने हस्बैंड से सेटिस्फाई नहीं रहती। क्यों? क्योंकि उनके वाइफ का मानना ये होता है कि उनके हस्बैंड ज़्यादा नहीं कमाते, हालांकि उनके जो हस्बैंड है वो मॉर्न टिल नाइट यानी कि सुबह से लेकर रात तक काम करते हैं, वो बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन तब भी वो ज़्यादा पैसे नहीं कमा पाते, इसलिए उनकी जो बीवियाँ होती है वो उनसे उदास होती है।
So when I hear these poor ones laugh, तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि जब वो गरीबों को हंसते हुए देखते हैं, and see the rich ones coldly frown, और जो अमीर लोग होते हैं उन्हें जब वो देखते हैं कि वो बहुत ही दुखी है। Poor man think I need not go up so much as rich man should come down. तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि वो ऐसा सोचते हैं कि गरीब लोगों को अमीर नहीं होना चाहिए, लेकिन अमीरों को गरीब होना चाहिए। असल में यहाँ पर पोएट का मतलब ये है कि अमीर लोगों को ये नॉलेज होना चाहिए कि गरीब कैसा फील करते हैं, क्योंकि आगे जाकर ये हो सकता है कि जो लोग अमीर होते हैं वो आगे जाकर गरीब हो जाए। When I had money my friends proved all untrue. तो यहाँ पर कहा गया है कि जब पोएट के पास पैसे थे, यानी कि जब वो रिच थे, तो उनके जितने भी दोस्त थे वो सभी झूठे निकले। But now I have no money. तो यहाँ पर प्रेजेंट की बात होती है और पोएट कहते हैं कि अब उनके पास पैसे नहीं हैं, मतलब कि अब पोएट रिच नहीं रहे। माय फ्रेंड्स आर रियल. तो अब उनके पास क्योंकि पैसे नहीं हैं तो पोएट के जितने भी दोस्त हैं वो सभी सच्चे हैं और, और वो सभी रियल है। दो वेरी फ्यू, हालांकि वो बहुत कम है, मतलब कि पोएट के पास अभी कुछ दोस्त है लेकिन वो सभी दोस्त सच्चे हैं और रियल है। सो दोस्तों यहाँ पर ये पोएम एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पोएम लाइन बाय लाइन और वर्ड बाय वर्ड समझ में आ गया होगा। और हाँ दोस्तों, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जाएं और उस चैनल को चेक करें, क्योंकि वहाँ पर मैं स्टूडेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ किसी और दिन।